हलो दोस्तों कैसे हो आपका स्वागत है तिरपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर हिस्ट्री का चैप्टर अत्यांत मेहत्वपून हर एक क्लास के बच्चों के लिए खास थोर पर जो यार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फैदा उठा सकते हैं और यह काफी इंपोर्टेंट भी उनके रहेगा चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है चंधर गुपत बाश चंधर गुपत बाश टॉप जास वीक्रम अधित्या ओ सान अ så 375-414, also known as Chandragupta Vikram Aditya, there is a full name of here, Chandragupta Vikram Aditya, he is not only extended, he is a father empire, but also he is a consolidator, he is the position through the, he is nationally his alliance, the maternalist he aligns with other royal dencentrists of the period, he married of Kuver Naga, he is married of the Kuver Naga, the Naga princess, and had daughter of Prabhavati, the daughter of here, Prabhavati from here, as Prabhavati was given a marriage by the Rudhasen 2, there is a daughter of Prabhavati, marriage of here, Rudhasen 2 of the, is a Bakatak, Bakatak desentry ruling of Deccan, after death of the husband, the Prabhavati ruling to tell his reason, a minor son, the son here a minor, With the help of her father, the control of his Bakatak, there is a territory of proof to the very beneficiary of Chandragupta 2, Miss Vikram Aditya, as was now able to target his other enemy better, there is a most important, His greatest military achievement was his victory over to the Shaka king, and who were the ruling in western India, from the last 300 years, this question made of the Gupta empire, rich up to the western coastals, On the iron pillar, an inscription of the Meru Ali in Delhi indicates that his empire of, including even northern western India, Bengal, He took the title of Vikram Aditya, is the one who is powerful as a son, Chandragupta 2, is a remembered of the Praetoginag of art and literature, He is a critic of the maintenance of nine dominaries of the Navratana in his court, The great Sanskrit poet is a play writer, Kali Das was the most notable of them all, there is a most important here, Kali Das, The Chinese Buddhist pilgrims of Fahin, Fahin is a AD 411 visit to India during the regional, he has left on account of the life of people in India in the 50th century AD, There is a most important here, a Chinese Buddhist is a pilgrims of Fahin, there is a most important here, . . . . . लगिन चंद्रगुप्त दिरिपते भी बहुत काफी शक्तिशाली था, जिसको आप विक्रम अधित्य के नाम से जानते हो, आपने काटून भी देखे हो गये, कई जगा जो है विक्रम अधित्य के चर्चा भी सुने हो गये, वो काफी तागतवर था, और ये काफी समंद्रग का पूत्र था, देखा जाए समंद्रगुप्त के पश्चा उसका पूत्र, चंद्रगुप्त विक्रम अधित्य के नाम से भी जाना जाता है, उसे मात्र अपने पिता के समराज्य का विस्तार ही नहीं किया, बलकि इस युक के अन्ने वंसों के साथ विवाई की संबन्द द वा, दक्षिन में सासन कर रहे, बकाटक वंश के साशक, रुद्रेंद्रित्य से हुआ, कहते हैं, रुद्र शेर्ण की मिर्ट्व हो गई, अपने पती के मिर्ट्व के उपरांत, जो यहां प्रभावती ने अपने पिता की सहता से अपने अव्यक्स पूत्र के संब्रक्षन दित्तु के पश्षाद यहां पर अपने पिता के संब्रक्षन में उसने साशन किया था, बकाटा चेतर पर नियंतरन जो है चंद्र गुद्रित्य के लिए बर्दान सीध हुआ, क्योंकि इससे क्या हुआ, कि वह अपने सत्रुव पर और 72 तरीके से आकर्मन कर सकता था, क्य तो यह बहुत बरा बर्दान सीध हो गया चंद्रुप दित्य के लिए, उसकी महांतर सेने उपलब दिया पश्षिम भारत में 300 वर्सों से सासन कर रहे सासक समराज्य पर विजय रही, इस विजय के फल्स रूप गुप्त समराज्य की सिमाएं भारत के पश्वित तर्ट तक पहुँच गई, यानि दिरे दिरे छेतर थी बढ़ती ही चली गई, और इस बात का अंदाजा ये लगा कर देखा जा सकता है कि आपको समक्ष यह मान चित्र आया है जो गुप्त काल के अंदर गाता है, आप देख सकते हो कि इसका जो राज्य था हर एक छेतर में फैला था, आप देख सकते हो कि इसके जो राज्य संपून जो है भारत वर्ष में फैला हुआ था, तो देखा जाए तो चंदर गुप्त का साशनकाल था, वो काफी इंपोर्टेंट था और इसके दृत्य ने जो है सफलता पुरवक इसको जो है फैलाने में महतपून योगदान भी दिया, उसके राज्य का विजय हम अगर देख ये तो महराली दिली में एक लो अस्तम में हमें सारी बातों का संकेत भली भाती प्राप्त होता है, कि उसने समराज्य में उत्तर पश्रिम बाड़ा तदा बंगाल की सभी राज्ये थे, यानि हमने मैप पी देखा, उसमें भी सुना होगा कि विक्रमादित्य कितने पावरफुल था, ठीक है, चंद खुब दित्य काल था सहित्य के संदक्षन के लिए भी विख्यात था, उसके दरवार में नवरतन हुआ करते थे, संस्कृति के महान कभी था था, नटकार, काली दास भी इनमें से सर्वधिक इनि वद्धे तिर्थ यात्रा फरहान, यानि संद 404 से लेकर 401 गारा ने जो उसके साशन काल में भारत की यात्रा भी किया था, यानि फरहान जो था, इस चंद्र को दृत्य के अंतर गती जो है, यात्रा किया था, उसने पाचवी सतावदी के लोगों के जीवन का विवरन भी दिया, यानि फरहान के आपने देखा ही होगा, उसने काफी इंपोर्टेंट जो था, इस समयकाल के बारे में बताया था,